आज मैं बात करूँगा Google Websites related कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स के बारे में जो तुम्हारी लाइफ काफी इजियर बना देगी और तुम्हें नूप से प्रो बनने में मदद करेगी तो चलो फिर आज ही क्लास सुरू करते हैं हम लोग अपने day to day life में बहुत सारी वेबसाइट खोलते हैं अपने mobile या laptop में और बहुत सारी वेबसाइट खोलते ही जनरली तुमसे email ID मांगा जाता है और जिसके कारण वेबसाइट close होने के बाद भी तुम्हें regular basis पर उस वेबसाइट के mail आनी सुरू हो जाती है जिससे मेरी तरह तुम लग भी काफी परिसान होगे लेकिन हमारे rescue के लिए 10 minute mail site है जो तुमें एक random email address देती है जो 10 minute में self-destruct हो जाती है जिससे हमें हर जग अपने real email ID नहीं देनी परती और फाल्तू के message से तुम्हारा inbox नहीं भड़ता है हाँ जी वेया तो दूसरा trick काफी मज़ेदार है तो अगर तुम किसी भी image का background change करना चाहते हो तो यह website तुम्हारे लिए ही बनी है remove.bg इस website पर जैसे ही तुम अपनी कोई भी image upload करते हो यह बस 5 second में तुम्हें background remove करके दे देगी तो तुम्हारे rescue के लिए आया है boardbutton.com तो इस website पर जाते ही तुम्हें एक red color का button दिखेगा हाँ तो उसे दवाते ही तुम्हें उस page पर कुछ games खुल जाएंगी और यही नहीं अभी और सुनो तो अगर तुम्हें वो game कुछ खास पसंद नहीं आई तो तुम फिर से board button पर click करो और फिर एक नया game तुम्हारे सामने होगा एक बार जाके देखो मैं link के दे सकता हूँ कि तुम अगले आधे घंटे तक उस website से हट नहीं पाओ रहे हाँ जी तो fourth website है dictation.com तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि COVID की कारण बहुत जगा पर lockdown हो रखी थी जिसके करण online classes हो रही है या work from home हो रहा है जिसके करण हमें बहुत सारे essay assignments या email टाइप करने होते हैं जो काफी लंबी होती है जिसके करण हमारे उंगलियों की बुरी हालत हो जाती है तो ऐसे में हमारे recipe के लिए आती है dictation.com जहां तुम्हें बस बोलना है और यह website speech recognition की मदद से तुम्हारे speech को index तबदील कर देगी या 100 से जैदा भासा support कर सकती है और तुम इवन punctuation mark या smiley भी put कर सकते हो by just using voice commands है ना काफी मज़दार तो जाओ एक बार use करके जरूर देखो फिफ्थ ट्रिक भी assignment वालों के लिए ही है तो अगर तुम्हारे assignment ये report interline cross करने वाली है और अभी तक रिपोर्ट तुम्हारी complete नहीं हुई है तो boss ये website तुम्हारे resume के लिए पहुँच चुकी है तुम्हें बस अपनी file इस website पर send करनी है और ये website उस file को corrupt कर देती है तो जब तुम ये file अपने boss customer या teacher को send करोगे तो वो उन्हें open नहीं कर पाएंगे due to some technical problems और तुम अपने file को complete कर सकते हो कुछ extra time लेकर पर कर लेना जरूर तो ये थी आज की 5 ऐसी tips और tricks जो तुम्हारी life को काफी easy बना देती है तो तुरंद जाके इन website को bookmark कर लो और ऐसी और वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe कर लो